एलो फ्रेंट्स वेलकम तू माई चैनल विने एक्विटी आज हम चार शेर के बारे में बात करेंगे जिसके अंदर आने वाले समय में एक तेजी बन सकती है तो बिल्कुल बने रही है इस वीडियो के साथ आपको आपके हाथ एक उपरचुनिटी बन सकती है छोटा सा करेंगे आपके जिए टो यहां जो है अच्छा का समय में बन सकता है यह जो है घिल्ली चार्ट है और इसका जो प्राइस के अंदर बंद हुआ है कि एक तय स्टोपलोस लेकर मतलब की अंडेद टोपीस के आसपास का स्टोपलोस लेकर भी इसके अंदर बने रह सकते है अग थोड़ा सा correction gap down opening होने के बाद एक तेजी आए तो इसके अंदर भी एक अच्छा का सा moment बन सकता है यहाँ पर जो है तेजी का एक चैनल चल रहा है यह आप उपर की और नीचे की trend line को देख सकते हैं और मुझे सा लग रहा है कि छोटा सा stop loss लेकर इनिया रहा है क्योंकि इसके अंदर अगर थोड़ा सा वक्त दे तो मुझे सा लग रहा है कि यह जो जब यह उपर से नीचे आया था यह 500 रुपे के आसपास गया था वहां से इसके अंदर एक correction आया था और उसके बाद जब यहाँ पर देखे तो इसने breakout की जो है breakout दिया है तो थोड़ा सा वोलियम के इसके अंदर कमी है लेकि वह भी मुझे इसा लग रहा है कि आ जाएगा तो इसके लिए सबसे बड़ा पड़ाव यह पहला 130 रुपए तक जाने के इसकी संभाव ना है क्योंकि यह जब यह पर इससने रेजिस्टंट फेज किया था जब यह नीचे गिरा था इसी फास और यहां नीचे और बंद हुआ पांच रूपए के आसपास का इसके इंदर तेजी रही और इसके अंdर देखे तो ए तो इसके अंदर भी देखे तो कुछ छोटा सा stop loss लेकर आप current level के उपर बाई कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो weight भी कर सकते हैं थोड़ा सा और यह है NFL यह इसका daily chart है national fertilizer इसकी जो closing रही Friday को मितलब की बुद्वार को तो 60 रुपीज के आसपास इसके अंदर यह इसका daily chart है और एक बहुत ही बढ़िया बात होती हुई दिख रही है इसके अंदर एक यहां पर अगर आप देखे तो एक golden crossover होता हुआ दिख रहा है इसका 200 50 days का EMA है वो 200 दिनों को EMA को पार करके ऊपर जा रहा है मितलब कि इसको golden crossover करे थे और जब यह होता है तो इसा माना जाता है technical levels के उपर कि इसके इसे श्वयर में जो है तेजी आने वाले समय में तेजी बन सकती है तो इसके अंदर यह कुछ तेजी के संकेत भी दिख रहे है यहाँ पर अगर आप देखे तो एक इसने 60 रुपीस का हाई बनाया था यह वापस से उसी लेवल के आसपास आ गया है तो अब इसके अंदर एक इसको जैसे ही 60 रुपीस को पार करेगा तो इसके अंदर देखे तो काफी अची बढ़िया बड़त दिखना को मिल सकती है और 60 रुपीस को पार करता है यह 73 रुपीस के आसपास जाएगा यह 20-25% के आसपास की इसके अंदर तेजी बन सकती है और यह रिटर्न जो है वो कम नहीं कहलाएगे सोट टम के लिए और इसके अंदर अगर देखे तो स्टोप लोस किया ले तो आप 55 रुपीस के आसपास का स् आप लिए हम आगे बढ़ते हैं लेवर सो थरूर आप नोट कर कीजिए सभी शेर के अंदर और यह टेक में रहाए इसके अंदर एक चोटी सी तेजी बन सकती है आने वाले वीक के लिए यह भी 1410 के ऊपर किसकी क्लोजिंग हुई है और पिछले काफी दिनों से यहां पर अ कि अन्दर जाने की कोशिश कर सकता है आने वाले वीक के अंदर तो 40 रुपे का मतलब की रिश्क है और 90 रुपे के आसवास का रिजर के अदर मिल सकता है इसलिए मैं इसको भी जूस किया है तो आज के वीडियो में इतना ही यह चार शेर थे उसके उपर अपने लेवल को ज से लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चनल को सब्सक्राइब करें इसे वीडियो के लिए थेंक्यू पर वचिंग इस वीडियो